सालों से हर भारतीय रसोई में adrak को इस्तेमाल में लाया जाता रहा है। वजह है इसका खास स्वाद। लेकिन क्या आप जानते हैं कि भोजन में स्वाद लाने के साथ ही adrak कई औषधीय गुणों से भी समृद्ध है। यही वजह है कि adrak को कई स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से राहत पाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। आज हम आपको adrak के औषधीय गुण के साथ ही adrak ke fayde विस्तार से बताएंगे ताकि आप adrak khane ke fayde और बेहतर तरीके से समझ पाएँ। वहीं इससे पहले यह जान लेना भी ज़रूरी है कि adrak का उपयोग केवल घरेलू उपचार के तौर पर किया जा सकता है। इसे बताई जाने वाली समस्याओं का इलाज न समझा जाए। किसी भी बीमारी का इलाज डॉक्टरी सलाह पर ही निर्भर करता है। adrak खाने से क्या फ़ायदे होते हैं? adrak khane ke fayde कई हैं, जिनमें पाचन प्रक्रिया में सुधार भी शामिल है। NCBI National Centre for Biotechnology Information के वेबसाइट पर प्रकाशित एक शोध से यह बात प्रमाणित होती है। शोध में माना गया कि adrak कब्ज, पेट दर्द, पेट के ऐंठन, मरोड़ व गैस जैसी कई समस्याओं से राहत दिलाने में सहायक साबित हो सकता है। वहीं यह अपच की समस्या को ठीक करने में भी मददगार हो सकता है। इस आधार पर यह माना जाता है कि adrak ke fayde पेट के लिए प्रभावी है। साथ ही यह पाचन को मजबूत बनाने का भी काम कर सकता है। कैंसर से बचाव में भी adrak का उपयोग लाभकारी परिणाम प्रदर्शन कर सकता है। दरअसल adrak से संबंधित चूहों पर किए गए एनसीबीआई के शोध से इस बात की पुष्टि होती है। शोध में माना गया कि adrak में एंटी इन्फ्लेमेटरी, सूजन कम करने वाला और एंटी कैंसर, कैंसर के प्रभाव को कम करने वाला गुण मौजूद होता है। इस गुण के कारण adrak स्तन कैंसर, गर्भाशय के कैंसर और लीवर कैंसर से बचाव में सकारात्मक प्रभाव प्रदर्शित कर सकता है।
इस आधार पर यह कहना गलत नहीं होगा कि adrak khane ke fayde कुछ हद तक कैंसर से बचाव में मददगार साबित हो सकते हैं। हालांकि इसे कैंसर का इलाज नहीं कहा जा सकता। कैंसर एक घातक और जानलेवा बीमारी है, इसलिए इसका डॉक्टरी परामर्श पर इलाज किया जाना अनिवार्य है। मतली व उल्टी की समस्या में भी ginger के फ़ायदे हासिल किए जा सकते हैं। यह बात इंटीग्रेटिव मेडिसिन इनसाइट्स द्वारा किए गए एक शोध से प्रमाणित होती है। शोध में पाया गया कि adrak में एंटी एमेटिक, मतली और उल्टी के आभास के कम करने वाला प्रभाव पाया जाता है। इस प्रभाव के कारण adrak मुख्य रूप से गर्भावस्था और कीमोथेरेपी के बाद होने वाली मतली की समस्या से राहत दिला सकता है। ऐसे में यह कहा जा सकता है कि adrak का उपयोग कर मतली व उल्टी की समस्या से राहत पाने में मदद मिल सकती है। यूनाइटेड स्टेट के नेब्रास्का विश्वविद्यालय द्वारा एक शोध में पाया गया कि adrak में दर्द निवारक गुण पाया जाता है। इस गुण के कारण adrak खिलाड़ियों में अधिक तनाव के कारण होने वाले मांसपेशियों के दर्द पर व्यापक प्रभाव छोड़ सकता है। वहीं दूसरी ओर तेहरान के शाहिद विश्वविद्यालय द्वारा किए गए शोध में माना गया कि adrak मासिक धर्म के दर्द को भी नियंत्रित कर सकता है। इन दोनों तथ्यों को देखते हुए यह कहना गलत नहीं होगा कि adrak के औषधीय गुण मांसपेशियों में खिंचाव, तनाव व सूजन के कारण होने वाले दर्द को कम करने में मदद कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी adrak की फ़ायदे के बारे में कुछ जानकारियाँ। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आज के लिए वीडियो इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। धन्यवाद, जय हिंद।